Hello friends, Sureen solid construction में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सूजा सुरीन और मैं आपके पास लेकर आती हूँ नए नए घर के डिज़ाइंस जो आपको हेल्प करता है आपका नया घर बनवाने में। आज का ये जो वीडियो है ये 3BHK का वीडियो है। 30 फीट बाई 40 फीट में ये घर बना हुआ है, बिल्कुल ही वास्तु के अनुसार बना हुआ है। ये आप देख सकते हैं, वेंटिलेशन की प्रॉपर ध्यान दी रखी गई है इसमें, और जो आपका लुक है वो भी आप इस घर का देख सकते हैं, कितना खूबसूरत सा लुक आ रहा है। तो ये देखिए राइट साइड जो है घर के वे भी वेंटिलेशन दी गई है कितनी अच्छी तरह से। यहाँ पे बीच में आपको स्टेयर्स है, ये आपका एक रूम हो रहा है, और लेफ़्ट साइड से भी आपकी देखिए लुक कितना खूबसूरत आ रहा है। वेंटिलेशन भी आप देख रहे हैं, खिड़की भी बड़ी बड़ी खिड़कियाँ हैं, चार फीट बाई चार फीट की खिड़कियाँ लगी हुई हैं यहाँ। पिलर जो है बाहर से आपको दस पिलर्स हैं, सारा डिटेल हम आपको बताएंगे। ये देखिए, ये एक दो तीन, तीन पिलर यहाँ पर हो गए, और सेम जो आपका फर्स्ट फ्लोर पे बना हुआ है, ग्राउंड फ्लोर पे बना हुआ है, वही सेम फर्स्ट फ्लोर पर भी बना हुआ है। तो फ्रेंड्स तीस बाई चालीस फीट इसकी जो है लेंथ है, वो आगे से पीछे की तरफ यहाँ आपको चालीस फीट दिखेगा और तीस फीट की ये चौड़ी ज़मीन है। ये दो तल्ले का घर बना हुआ है। क्या लुक आ रहा है आप ज़रूर देखें इसको अच्छी तरह से। ये तो ये आपका ममटी रूम हो गया, ये जो आपका स्टेयर्स के लिए रूम होता है वो हो गया। अब यहाँ देखिए, यहाँ से आप एंटर करेंगे और ये तो बगल वाला रूम आपको बता दिया हमने, ये पॉर्च है, यहाँ से आपको एंटर करना है और ये वरंडा की तरह यूज़ किया जा रहा है। यहाँ आप गाड़ी भी रख सकते हैं राइट साइड में, और यहाँ पर आप बैठ सकते हैं। फिर अंदर अंदर जाने के बाद ये मेन गेट आपको चार फीट का मिल रहा है, चार फीट का मेन गेट, और ऊपर जो है वो तीन फीट का मेन गेट हो जाता है। तो चलिए चलते हैं इसके मेन प्लान पे। तो मेन प्लान आपको हम बताते हैं। ये जो है इसका मेन प्लान है। तो इसका फ्लोर प्लान आप देख सकते हैं कि यहाँ से आपको हमने बताया था कि यहाँ से आपको एंटर करना है। ये चार फीट की आपकी दरवाज़ा खुला हुआ है। राइट साइड में आपको स्टेयर्स दिख रहे होंगे, जो तीन फीट चौड़ी ये स्टेयर्स है। तो जैसे ही आप एंटर करते हैं राइट साइड आपको वरंदा या पॉर्च मिल जाता है, ये चार फीट का आपको गेट मिल जाता है, और ये हो गया आपका स्टेयर। स्टेयर जो है तीन फीट चौड़ा है, तो तीन तीन छः और चार इंची जो है वो गैप छोड़ी हुई है, यानी कि छः फीट चार इंची में ये आपका स्टेयर्स बना हुआ है। उसके बाद ये जो रूम है ये बारह फीट बाई ग्यारह फीट का रूम है। ये आप देख सकते हैं कि ये बारह फीट यहाँ से यहाँ इसकी जो लंबाई है वो बारह फीट है, और यहाँ से यहाँ इसकी जो लंबाई है वो
तेरह फीट है।
इस रूम में टोटल तीन खिड़कियाँ आप देख सकते हैं, और इसके जस्ट बगल में ये इसका दरवाज़ा इधर की तरफ खुलता है, और इसके जस्ट बगल में आपका ये हो गया हॉल। तो हॉल की जो लंबाई है आपकी तेरह फीट छः इंची है। और उसके बाद आपको यहाँ पर ये जो इतना बड़ा सा हॉल देखने के मिलता है, उसके जस्ट राइट साइड में ये आपका हो गया किचन। किचन जो है आठ फीट चौड़ा है और ग्यारह फीट लंबा है। तो ये देखिए, ये किचन है। उसके जस्ट बगल में आपका एक दूसरा रूम है। ये रूम ग्यारह फीट बाई ग्यारह फीट का है और ये बाथरूम है जो कि सात फीट छः इंच बाई चार फीट छः इंच का है और इसके जस्ट बगल में एक और रूम है जो कि ये बारह फीट बाई ग्यारह फीट का आपको रूम देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये प्लान हमें ज़रूर बताएँ। अगर आपको ये प्लान पसंद आया तो हमें भी बताएँ कि आपको ये प्लान अच्छा लगा, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप मेरे चैनल को पहले से देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को शेयर करें ताकि और लोगों तक हमारा ये वीडियो पहुंच पाए। Thanks for watching.